जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Foji maths academy में। दोस्तों आज का जो वीडियो स्पेशली ये है rpf constable और एसआई के लिए। दोस्तों बहुत सारे बच्चे अभी प्रेजेंट टाइम में जो SSC GD की तैयारी कर रहे हैं वो साथ में rpf constable और एसआई की तैयारी भी कर रहे हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो से आपको ये डिसाइड करना है कि आपको rpf constable की तैयारी करनी है या rpf SI की, क्योंकि इन दोनों का जो फिजिकल क्राइटेरिया है वो बहुत हार्ड है और वही बच्चा rpf constable और एसआई की तैयारी करे जो इन क्राइटेरिया को पास कर सकता है। आप में इतना दम है कि आप इन फिजिकल क्राइटेरिया को पास कर सकते तभी तैयारी करें, नहीं तो तैयारी ना करें, क्योंकि अपना समय बर्बाद करने से कोई मतलब नहीं है। इसकी बजाय अगर आप में दम नहीं है, आपकी फिजिकल में इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो कलर की तैयारी कर ले, SSC GD की तैयारी कर ले, अगर उसका पास कर सकते हो, क्योंकि rpf constable और एसआई दोनों का ही फिजिकल काफ़ी टफ है। तो अगर आप में इतना दम है कि आप पास कर सकते हो, आप में इतनी जान है, आप में इतना जुनून है कि हाँ मैं पास कर सकता हूँ, तो ही तैयारी करें rpf constable की और एसआई दोनों की, नहीं तो ये सपना छोड़ दीजिए। क्योंकि इसका जो फिजिकल क्राइटेरिया मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आप उस फिजिकल क्राइटेरिया उस मापदंड को फाइट करने की हिम्मत रखते हो, उतने ताकत रखते हो, उतनी तैयारी करने की मतलब आपने ठान रखी है, तभी आप तैयारी करें। केवल एग्जाम फाइट कर लेने से rpf constable की नंबर नहीं मिल जाता, क्योंकि इसका जो फिजिकल क्राइटेरिया है वो काफ़ी टफ है। अब क्या क्या इसके फिजिकल क्राइटेरिया मैं आपको बताता हूँ कि इसके फिजिकल के जो क्राइटेरिया पहले मैं आपको बताता हूँ rpf constable के। दोस्तों rpf constable और rpf SI दोनों का फिजिकल क्राइटेरिया अलग अलग है। rpf SI में थोड़ी सी छूट है, तो जो बच्चे थोड़े से फिजिकल में कमजोर और पढ़ाई में इंटेलिजेंट है वो rpf SI की तैयारी करें। लेकिन क्या है कांस्टेबल के, सबसे पहले आप सभी को पता है कि rpf constable की जो फिजिकल क्राइटेरिया से पहले मैं आपको बताता हूँ, जो age limit है इसकी वो है अठारह से पच्चीस साल। अगर किसी भी प्रकार की एज में छूट नहीं दी जाए, ओबीसी के लिए तीन साल की छूट हो जाती है, एससी एसटी के लिए पाँच साल की छूट हो जाती है, यानी अठारह से तीस साल अगर वो एससी एसटी में बच्चा है, ओबीसी में अठारह से अट्ठाईस साल। तो ये इसका एज क्राइटेरिया सबसे पहले टेंथ क्लास पास की ये वैकेंसी है। अब बात करते हैं इसके फिजिकल की। फिजिकल में सबसे पहले इसमें होती है सोलह सौ मीटर की रनिंग। लड़कों के लिए इसमें टाइम यानी मेल के लिए इसमें जो टाइम होता है पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड का समय दिया जाता है। दोस्तों आपने सुना होगा आर्मी की वैकेंसी में भी यही टाइम है, लेकिन वहाँ पर कम पास होते हैं, यहाँ पर ज़्यादा पास होते हैं। उसका रीज़न क्या, क्योंकि वहाँ पर जो बेस बनता है काफ़ी बड़ा बेस बनता है, जैसे दो सौ, तीन सौ, चार सौ इस प्रकार से, इसलिए सोलह सौ मीटर की रनिंग पैंतालीस सेकंड, पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड में कर पाना मुश्किल हो जाता है वहाँ। लेकिन यहाँ पर इतना बड़ा बड़ा बेस नहीं बनता है, सौ पचास का बेस बनता है और वो भी ओपनली खुले ग्राउंड में कराई जाती है, तो जिसमें जितना दम है वो लगा के अपनी दौड़ फाइट कर सकता है। तो आप में दम है कि सोलह सौ मीटर की रनिंग पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड के समय में आपको करना ही होगा rpf constable के लिए, मेल के लिए। दूसरा, मेल के लिए जो हाइट है, इसका हाइट क्राइटेरिया है वो है एक सौ पैंसठ सेमी, एक सौ पैंसठ सेमी, ये केवल जनरल और ओबीसी के लिए, ठीक है, एससी एसटी के लिए बाद में बताऊंगा। जनरल ओबीसी के लिए एक सौ पैंसठ सेमी हाइट होनी चाहिए। चेस्ट आपका 80 टू 85 होना चाहिए। कितना? 80 टू 85। इसके बाद में इसके फिजिकल में जो मुख्य चीज़ें होती है वो होती है लॉन्ग जंप और हाई जंप। लॉन्ग जंप होता है इसमें 14 फीट, 14 फीट लॉन्ग जंप करने के लिए आपको तीन अटेम्प्ट दिए जाएंगे और चार फीट अप जंप करने के लिए भी आपको तीन अटेम्प्ट दिए जाएंगे, यानी तीन बार तक आपको पास कर लेना है लॉन्ग जंप और अप जंप यानी हाई जंप। तो ये इसके फिजिकल के मेन पड़ाव है। सोलह सौ मीटर की रनिंग, फिर लॉन्ग जंप और फिर अप जंप, ये तीन पड़ाव है। इनको अगर आप पास करते हो तो ही कांस्टेबल की तैयारी करिए दोस्तों। ये है लड़कों के लिए। अब बात करते हैं लड़कियों के लिए। rpf constable की जो लड़कियां उनके लिए हाइट का क्राइटेरिया उनके है एक सौ सत्तावन सेमी, ठीक है, ये जनरल और ओबीसी के लिए बता रहा हूँ। एक सौ सत्तावन सेमी उनकी हाइट होनी चाहिए। आठ सौ मीटर की उनकी रनिंग होती है, उसका टाइम है तीन मिनट चालीस सेकेंड। आठ सौ मीटर की रनिंग का तीन मिनट चालीस सेकंड का आपको टाइम मिल जाता है। तीन मिनट चालीस सेकंड में आपको आठ सौ मीटर की रनिंग कंप्लीट करनी है। फिर आपका आता है लॉन्ग जंप। आपको लॉन्ग जंप करना है नाइन फीट, यानी नाइन फीट आपको लॉन्ग जंप करना है तीन अटेम्प्ट में। अप जंप जो आपका होता है वो है तीन फीट, तीन फीट का अप जंप आपको करना है। ये आपके फिजिकल क्राइटेरिया हो गया। हाइट आपको मैंने बता दी एक सौ सत्तावन सेमी, चेस्ट लड़कियों का मेजरमेंट होता नहीं है। अब बात करते हैं हाइट एस सी एस टी के लिए। जनरल की जो एस सी एस टी के लिए मेल की जो हाइट है वो है एक सौ बासठ सेमी, लड़कियों की एक सौ बावन, ठीक है, दोनों के लड़कियों के लिए एक सौ बावन सेमी और लड़कों के लिए एक सौ बासठ सेमी। ये आपके हाइट कैटेगरिया हो गया। तो ये जो मैंने अभी तक फिजिकल क्राइटेरिया बताया ये किसके लिए था? rpf constable के लिए, ठीक है। अब बात करते हैं rpf SI के लिए। rpf SI में आपको सोलह सौ मीटर की रनिंग के लिए हाइट सेम है, हाइट का जो कैटेगरी है बिल्कुल सेम क्राइटेरिया, एलिजिबिलिटी सेम है। अब बात करते हैं कि सोलह सौ मीटर की रनिंग के लिए आपको rpf SI में समय मिलता है छः मिनट तीस सेकंड का। इसमें आपको समय थोड़ा सा ज़्यादा मिल जाता है क्योंकि इसका जो एज क्राइटेरिया वो इससे बड़ा है, ठीक है। इसका जो एज का क्राइटेरिया है वो इससे थोड़ा सा बड़ा है, इसीलिए आपको समय कितना मिल जाता है सोलह सौ मीटर की रनिंग के लिए छः मिनट तीस सेकंड का समय आपको मिल जाता है। लॉन्ग जंप के लिए आपको बारह फीट लॉन्ग जंप करना पड़ेगा rpf SI के लिए, और कांस्टेबल के लिए चौदह फीट। अप जंप की अगर बात करें, हाई जंप की बात करें, लड़कों के लिए नौ फीट सॉरी तीन feet nine inch up jump, तीन फीट नाइन इंच आपको अप जंप करेगा, यानी पौने चार फुट आपको अप जंप करना पड़ेगा rpf SI के लिए। अब बात करते हैं लड़कियों के लिए, चार वही आठ सौ मीटर की सेम रनिंग, इसमें आपको बीस सेकंड एक्स्ट्रा मिल जाता है, समय हो जाता है आपका चार मिनट। उसमें कांस्टेबल में तीन मिनट चालीस सेकंड और एसआई में आपको समय मिल जाता है चार मिनट का, यानी चार मिनट के अंदर अंदर आपको फाइट करनी है सोलह सौ मीटर की रनिंग।
लॉन्ग जंप लड़कियों के लिए सेम है नाइन फीट और अप जंप भी सेम है तीन फीट। यानी लड़कियों के जो कांस्टेबल और एसआई दोनों में से कोई बदलाव नहीं है, केवल एक रनिंग के टाइम में बीस सेकंड का बदलाव है। यानी लड़कियां जितनी भी है वो कांस्टेबल की तैयारी कर सकती है और RPF SI की भी तैयारी कर सकती है, क्योंकि दोनों का क्राइटेरिया में लड़कियों के लिए ज़्यादा फर्क नहीं है। तो rpf constable और एसआई दोनों की आपको पता है वैकेंसी आने वाली है 2021 में। तो जो बच्चे इस फिजिकल क्राइटेरिया में फिट बैठते हैं या इस फिजिकल क्राइटेरिया को फाइट करने की हिम्मत रखते हैं या इसको फाइट करके दिखा सकते हैं, वो ज़रूर इन दोनों वैकेंसी की तैयारी करें, rpf constable की भी और RPF SI की भी। अब आप में से कोई बच्चा ऐसा है जो rpf constable की जैसे चौदह फीट लॉन्ग जंप है और हाई जंप चार फीट है या सोलह सौ मीटर की रनिंग पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड में नहीं कर पाता है, तो वो RPF SI की तैयारी कर ले, क्योंकि उसमें छः मिनट तीस सेकंड का समय मिल जाता है। अब बात करते हैं वेट की, तो लड़कियों के लिए मिनिमम वेट चालीस केजी होना चाहिए, लड़कों के लिए मिनिमम वेट पैंतालीस केजी आप में होना ही चाहिए, नहीं तो आपको अंडर वेट का पॉइंट मिल जाएगा। यानी कम से कम आप में चालीस केजी लड़कियों में और लड़कों में पैंतालीस केजी वेट होना ही चाहिए। जय हिंद, जय भारत।